उसके बाद बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये topic Parabola, Ellipse, Hyperbola common है। कॉमन इन द सेंस कि तीनों के हम इसी तरह टेबल पढ़ेंगे। तो ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, यही असल आ, आप ये समझ लो कोर है कॉनिक सेक्शन की। अगर आपको टेबल आते हैं तो मैक्सिमम एमसीक्यूज आप यहाँ से सॉल्व कर सकते हो। बाकी एमसीक्यूज जो हैं वो इनके इक्वेशन से रिलेटेड है, मतलब टेंजेंट और नॉर्मल, वो कोई इतना ज़्यादा पोर्शन नहीं है, या वो इनकी टर्मिनोलॉजीज पूछ लेंगे आपसे। बस मेजॉरिटी पोर्शन यही है कि आपको जो इक्वेशन सॉल्व करनी है और वो इक्वेशन सॉल्व किस तरीके से करोगे अगर आपको टेबल आता है। तो टोटल यहाँ पे मैंने दस क्वांटिटीज लिखी हैं जो हम छः किस्म के छः किस्म के Parabola जो हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। अब देखो, सबसे पहला Parabola जो है उसके मैंने आप लोगों को समझा दिए थे, अगर आप लोगों को याद हो अभी हमने पढ़ा था लास्ट लेक्चर में, बल्कि उसमें Parabola की इस टाइप की शेप थी, ठीक है, ये शेप थी। तो इसमें हमने डिटेल से कुछ बातें पढ़ी थी। सबसे पहली बात, वॉर्टेक्स जो था आपको पता है ओरिजिन के ऊपर था। फोकस के कोऑर्डिनेट मैंने आपको बताया था a comma zero, equation of directrix x plus a equal to zero, length of latus rectum four a के बराबर थी, इसेंट्रिसिटी Parabola में हमेशा वन ही रहती है, एक्सिस जो है वो अलोंग एक्स एक्सिस था, मैंने आप लोगों को बताया हुआ है। इसी तरह इक्वेशन ऑफ एक्सिस, जब एक्सिस जो है वो अलोंग एक्स एक्सिस है तो एक्स एक्सिस की इक्वेशन क्या होती है, y equal to zero. End point of latus rectum वो भी मैंने आप लोगों को बताए थे लास्ट लेक्चर में। एक पॉइंट होगा ए कॉमा टू ए, दूसरा पॉइंट होगा ए कॉमा माइनस टू ए, तो एक साथ मैंने प्लस माइनस करके यहाँ पे लिखवा दिए। फिर थी equation of latus rectum. Equation of latus rectum भी मैंने आपको बताया था कि लेटस रेक्टम अगर इस तरह पास कर रहा है, ये पूरा डिस्टेंस ए के बराबर था, तो इसकी इक्वेशन थी x equal to a, a इधर आके नेगेटिव हो जाएगा, x minus a equal to zero. और आखिरी चीज़ क्या है, इसकी शेप क्या है, ये ओपन हुआ है राइट की तरफ, इसको हम बोलते हैं ओपन राइट, कि शेप जो है इसकी राइट की तरफ है। तो इस वाले Parabola की इक्वेशन क्या है, बहुत ही important, y square equal to four a x. पहचानोगे किस तरह, क्योंकि फोर ए जो है ये तो कांस्टेंट है, सवाल में जैसे पहले सवाल में सिक्स लिखा हुआ है तो वो तो मैटर नहीं करता। अगर स्क्वायर टर्म y है और जो लीनियर टर्म है वो x है, तो जो लीनियर टर्म होती है ना उसकी तरफ इस हाइपर Parabola का मुंह खुला हुआ होता है। जैसे Parabola जो है ना इसका मुंह किस तरफ खुला हुआ है, एक्स एक्सिस की तरफ खुला हुआ है ना, तो देखो लीनियर टर्म यहाँ पे क्या है, एक्स। इसी तरह इस वाली इक्वेशन में देखो लीनियर टर्म y है, तो इसका मुंह जो है वो ऊपर की तरफ खुलेगा, मतलब y axis की तरफ। तो इस तरह आप पहचान सकते हो, ठीक है। और दूसरा तरीका ये है कि अलोंग एक्स एक्सिस है तो x आएगा, अलोंग वाई एक्सिस तो इक्वेशन में y आएगा, ठीक है। और इक्वेशन में y आ रहा है तो दूसरी टर्म क्या हो जाएगी, स्क्वायर हो जाएगी। इस तरीके से आप Parabola की इक्वेशन पहचान सकते हो। तो y square equal to four a x, पहला जो केस है इस वाले Parabola की इक्वेशन होती है y square equal to four a x, जिसमें a जो है वो हमने पॉजिटिव लिया हुआ है। अगर आप देखो a जो है ये पूरा डिस्टेंस था, तो डिस्टेंस पॉजिटिव है, ठीक है।
उसके बाद सेकंड केस क्या है, अच्छा जब मैंने ये Parabola करवाया है ना सेकंड ईयर में, अगर आप मेरी यूट्यूब पे वीडियोस देखो तो उसमें मैंने सेकंड वाला कॉलम नहीं करवाया हुआ, इसी तरह फोर्थ वाला कॉलम नहीं करवाया हुआ, मैंने उनको कंबाइन कर दिया था। कंबाइन इन द सेंस कि इसी Parabola में मैंने ये वाला भी डिस्कस किया था, और अगर Parabola की ये वाली शेप है तो वो भी इसी में कवर हो गया था। कैसे? उसमें मैंने ए को पॉजिटिव नहीं रखा था, मैंने कहा था ए पॉजिटिव भी हो सकता है, ए नेगेटिव भी हो सकता है। तो अगर ए पॉजिटिव होगा तो पहला वाला केस, ए नेगेटिव होगा तो दूसरा वाला केस। मैंने इस तरीके से पढ़ाया था। वहां पे मैंने ए को पॉजिटिव नेगेटिव दोनों आ, आ सकती थी वैल्यू। लेकिन अगर आप फेडरल की बुक देखो और बाकी अगर आप पूरा देखो, इवन आप अपने सिंध बोर्ड की बुक भी देखो, उसमें भी वो ये वाला कॉन्सेप्ट नहीं था जो मैंने पढ़ाया हुआ था। वो गलत नहीं था, वो आसान था। इसमें यह है कि दो चीज़ें और ऐड हो जाएंगी, लेकिन इसके कुछ एमसीक्यूज आते हैं और एमसीक्यूज में पूछा होता है कि जब Parabola की इक्वेशन ये है तो उसमें फोकस कहाँ पे होगा। तो मेरे वाले मेथड में फोकस जो मैंने आप लोगों को बताया था ए कॉमा जीरो, और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है माइनस ए कॉमा जीरो। तो इन शॉर्ट यहाँ पे आप फंस जाओगे आके, ठीक है, आपको सोचना पड़ेगा और वहाँ आप फंस जाओगे। तो इसलिए मैंने क्या किया है, मैंने बुक को फॉलो करवा के ये टेबल बनाया है। तो अब आपने इसी टेबल को फॉलो करना है, इसी टेबल के मुताबिक आपने वैल्यूज याद रखनी है, ठीक है। तो ये वाला केस जो है ना, ये आपको फेडरल की बुक में ही मिल जाएगा, आपको नोट्स में भी मिल जाएगा। ये आखिरी के दो आखिरी के दो केस आपको नहीं मिलेंगे टेबल फॉर्म में, वैसे तो स्कैटर्ड फॉर्म में आपको पंजाब बोर्ड की बुक में मिल जाएंगे ये। तो ये जो है ना, इनके मैंने चार केसेस डिस्कस किए हैं, मतलब एक पॉजिटिव वाला, एक नेगेटिव, फिर पॉजिटिव, फिर नेगेटिव। इसके मैंने दोनों पॉजिटिव ही डिस्कस किए हैं, क्योंकि जब आ, इसके सवाल पेपर में आते हैं ना, तो कभी भी वो आपसे ये नहीं पूछेंगे कि भाई फोकस कहाँ होगा इस वाले Parabola का, डायरेक्ट आपसे ये नहीं पूछेंगे, वो आपको इक्वेशन देंगे और इक्वेशन से वैल्यूज निकालने का बोलेंगे। और अगर आपने इक्वेशन से वैल्यूज निकालनी है तो उसके लिए दो टेबल काफ़ी हैं। इन शॉर्ट जो मैं करवा रहा हूँ उसके मुताबिक आप लोग फॉलो कर लो उसको। बस ये छह कॉलम आपने याद करने, दैट्स इट. पहला वाला मैंने आप लोगों को समझा दिया, दूसरा वाला देख लो, बहुत ईजी कॉन्सेप्ट है, कोई इतना मुश्किल तो नहीं है। यहीं पे देख लो चेंजिंग क्या होगी। अगर देखो आपका Parabola जो है वो अब इस तरीके से बन रहा है, जब आपके Parabola पे एक्स ही आ रहा हो लेकिन नेगेटिव के साथ आ रहा हो, इसका मतलब अब आपका Parabola जो है वो लेफ्ट की तरफ ओपन होगा। इसमें चेंजिंग नहीं होगी, वर्टेक्स तो अभी भी जीरो कॉमा जीरो पे है, फोकस अब आप यहां पे बनाओगे, ठीक है। अब देखो मैंने बताया ए पॉजिटिव होना चाहिए, ये है नेगेटिव एक्स एक्सिस, तो यहां पे जो भी क्वांटिटी होगी वो नेगेटिव होगी, लेकिन ए पॉजिटिव है, तो कंपनसेट करने के लिए मैंने क्या किया, माइनस ए कॉमा जीरो। अब ए पॉजिटिव है लेकिन उसके साथ मैंने माइनस लगा दिया, अब क्वांटिटी क्या हो जाएगी, नेगेटिव हो जाएगी, लेकिन ए पॉजिटिव ही होगा इसके अंदर, ए नेगेटिव नहीं लोगे, ए पॉजिटिव होगा, इस नेगेटिव से मल्टीप्लाई होकर आपके पास यहाँ पे नेगेटिव वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे फोकस क्या है, माइनस ए कॉमा जीरो के ऊपर है। डिस्टेंस अगर आप देखो, डिस्टेंस तो अभी भी ए के बराबर है ना ये, तो अगर आप डायरेक्ट्रिक्स बनाओगे तो ये वाला डिस्टेंस भी क्या है, ए के बराबर है। अगर आप डायरेक्ट्रिक्स को देखो ये पैरेलल टू वाई एक्सिस है, तो इसकी इक्वेशन में क्या आएगा, एक्स आएगा। कितने डिस्टेंस पे है, ए डिस्टेंस पे, वाई एक्सिस के राइट की तरफ है, इसलिए मैंने पॉजिटिव लगाया हुआ है। ए को उधर ले आओ, माइनस ए हो जाएगा, तो डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन आ जाएगी। Length of latus rectum, eccentricity, axis, equation of axis, ये चारों चीजें सेम है, क्योंकि एक्सिस यही है ना, यही एक्सिस है तो एक्सिस की इक्वेशन भी यही रहेगी, हर चीज़ यही रहेगी। इसी तरह Parabola की इसेंट्रिसिटी भी सेम रहती है, लेटस रेक्टम भी सेम रहता है। ये आपने देखा हर रॉ में, हर कॉलम में आप देखो लेटस रेक्टम और इसेंट्रिसिटी उसकी सेम है, ठीक है। तो ये चार चीज़ें तो मैंने बताई हैं सेम है, एज इट इज वही फॉलो करना है। फर्क अब है end point of latus rectum में। पहले जब इस केस में Parabola था तो ये दो एंड पॉइंट थे, ठीक है। इसमें ए जो है वो पॉजिटिव आप लेते थे, एक एंड पॉइंट था ए कॉमा टू ए, दूसरा था ए कॉमा माइनस टू ए। अब लेटस रेक्टम यहाँ पे बनेगा। अच्छा, लेटस रेक्टम में कोई फर्क नहीं है, अभी भी इस पॉइंट का जो सॉरी वाई कोऑर्डिनेट में कोई फर्क नहीं होगा, अभी भी इसका वाई कोऑर्डिनेट टू ए और इस वाले एंड पॉइंट का y coordinate minus two a होगा, ठीक है। लेकिन अब जो पहली एक्स वैल्यू है ना उसमें फर्क होगा, क्योंकि अब ये नेगेटिव एक्स एक्सिस के ऊपर है ना ये वाला पॉइंट, ये वाई एक्सिस के लेफ्ट की तरफ है, तो अब ए यहाँ पे आप नेगेटिव लोगे, इसी तरह ए यहाँ पे भी आप नेगेटिव लोगे। तो बस माइनस ए है प्लस माइनस टू ए, तो जैसे पहले था अभी भी वैसे ही है। उसके बाद है इक्वेशन ऑफ लेटस रेक्टम, बहुत ईजी कॉन्सेप्ट है। जब यहाँ पे लेटस रेक्टम था तो ये वाई एक्सिस से कितने फासले पे था, ए यूनिट के फासले पे था। तो लेटस रेक्टम की इक्वेशन थी x minus a equal to zero, जो कि आपको नजर आ रही है। अगर लेटस लेटस रेक्टम यहाँ पे आ गया तो अब ये वाई एक्सिस के लेफ्ट की तरफ है, तो अब हो जाएगा x equal to minus a, minus a को इधर ले आओ तो पॉजिटिव ए हो जाएगा, ठीक है। और उसका अगर आप मुंह देखो तो लेफ्ट की तरफ खुला हुआ है, तो मैंने लिख दिया लेफ्ट। तो इस तरीके से मैंने आप लोगों को दोनों केस समझा दिए। मेरे ख्याल में जब आप पहला केस समझ लो दूसरा आपके लिए मुश्किल नहीं है, आप आसानी से कर सकते हो। इसी तरह मैं ये पहला वाले केस करवा देता हूँ, दूसरा वाला आपके लिए मुश्किल नहीं होगा, आसानी से कर लेना। पहले वाले को बस समझ लो, क्योंकि पहला वाला यहाँ पे मुश्किल होगा। भाई जब Parabola की इक्वेशन में y जो है वो लीनियर टर्म है, मतलब y की पावर वन है, तो उसका मतलब अब Parabola का मुंह y एक्सिस की तरफ खुलेगा, ठीक है। तो अब आप इस टाइप का Parabola बनाओगे, इसको हम बोलते हैं Parabola ओपन अप। अगर नीचे होगा तो ओपन डाउन बोल दोगे, या आप इसको इस तरह भी बोलते हो कप अप। अगर आप इसकी शेप देखो तो कप की है ना, तो इसको हम बोलते हैं कप अप कप डाउन, इस तरह भी बोला जाता है इसको। बहरहाल कैसे फाइंड करोगे कोऑर्डिनेट्स? भाई सबसे पहली बात वर्टेक्स अभी भी जीरो कॉमा जीरो है, फोकस कहाँ पे होगा? देखो फोकस हमेशा एक्सिस के ऊपर होता है। अगर Parabola इस तरह बना हुआ है तो ये पॉइंट, ये लाइन क्या होगी, एक्सिस ऑफ Parabola होगी। तो अगर आप इस एक्सिस को देखो तो इसी के ऊपर फोकस होगा। अगर अगेन वही ये पूरा डिस्टेंस आप लेट कर लो ए के बराबर, अब ये पॉइंट वाई एक्सिस के ऊपर है, that's why इसकी एक्स वैल्यू जीरो और वाई वैल्यू क्या है, ए के बराबर है। तो इसका फोकस क्या हो गया, जीरो कॉमा ए हो गया। फिर है इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिस। डायरेक्ट्रिस अब यहां पे बनेगी, डिस्टेंस अभी भी ये पूरा क्या है, ए के बराबर है। ये लाइन जो है डायरेक्ट्रिस जो है ये पैरेलल टू एक्स एक्सिस है। जो भी line parallel to X axis होती है उसकी इक्वेशन वाई होती है। इस लाइन और एक्स एक्सिस में कितना फासला है, ए के बराबर फासला है, लेकिन ये लाइन जो है डायरेक्ट्रिस एक्स एक्सिस के नीचे है, that's why negative कर दो। ये नेगेटिव है, इधर आके पॉजिटिव हो जाएगा। अब अगेन अगर आप इसको देखो तो प्रीवियस कॉन्सेप्ट अच्छे होने चाहिए आपको, चैप्टर फोर एनालिटिकल ज्योमेट्री वो आना चाहिए सही तरीके से, तब आप इनकी इक्वेशन मालूम कर पाओगे। अगर आपने वो नहीं देखा तो ये आपको नहीं समझ आएगा, पहले आप वो देखो उसके बाद देखना है इसको। इसी तरह लेटस रेक्टम, इसेंट्रिसिटी, ये दोनों सेम होगी, ये तो मैंने बताया हर Parabola है तो ये चीज़ें सेम रहती हैं। अब एक्सिस कहाँ पे होगा? डेफिनेटली इस वाले एक्सिस का, आ, इस वाले Parabola का एक्सिस अलोंग वाई एक्सिस है, along Y axis. Equation of axis, Y axis की इक्वेशन क्या होती है, x इक्वल टू जीरो। तो Parabola की एक्सिस की इक्वेशन भी क्या हो जाएगी, x comma zero. End point of latus rectum कहाँ पे होंगे? देखो यहाँ पे लेटस रेक्टम इस तरह बनेगा, गौर से समझना भाई। ये वाला पूरा डिस्टेंस जो है ये टू ए के बराबर होगा, जैसे आ, पहले वाले केस में था ना, तो अभी भी वही रहेगा। टोटल लेंथ तो फोर ए होगी ना इसकी, तो ये भी टू ए और ये भी टू ए। एक एंड पॉइंट ये है, एक एंड पॉइंट ये है। इस वाले के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे भाई, इस पॉइंट की एक्स वैल्यू ये है पूरी, इस पॉइंट का डिस्टेंस वाई एक्सिस से ये है ना पूरा, तो एक्स वैल्यू क्या है इसकी टू ए, और इस वाले पॉइंट की एक्स वैल्यू क्या है, नेगेटिव है ना, तो माइनस टू ए, क्योंकि लेफ्ट की तरफ है ये। वाई वैल्यू कैसे निकालोगे? वाई वैल्यू है ये पूरा डिस्टेंस, और आपको पता है ये पूरा डिस्टेंस किसके बराबर है, ए के बराबर। इसी तरह ये भी पूरा डिस्टेंस क्या है, ए के बराबर, तो उसका मतलब इसकी वाई वैल्यू ए और इसकी वाई वैल्यू भी क्या होगी, ए होगी। तो अब दो पॉइंट आए हैं, two A comma A minus two A comma A, combine लिखो तो आप लिखोगे plus minus two A comma A. तो अगर आप इस Parabola को डाउनवर्ड बनाओगे तो डाउनवर्ड में होगा क्या कि ये जो अब एक्स, जो वाई कोऑर्डिनेट है वो नेगेटिव हो जाएगा। अगर आपकी शेप डाउनवर्ड बन रही है तो लेटस रेक्टम कुछ इस तरह बन जाएगा, तो उसकी वाई वैल्यू अब ये होगी, होगी तो ए, लेकिन डाउनवर्ड की वजह से आप उसको माइनस ए लिख दोगे। तो देखो यहाँ पे माइनस ए आ रहा है। कहने का मतलब बस हल्की फुल्की चेंजिंग करनी है आपने। फोकस जो है वो माइनस ए हो जाएगा। पहले इक्वेशन ऑफ डायरेक्ट्रिस ये थी, अब उसके अंदर माइनस ए आ जाएगा, क्योंकि अगर Parabola इस तरह बन रहा है तो डायरेक्ट्रिस ऊपर बनेगी, that's why उसकी ये वाली इक्वेशन आ रही है। तो ये आगे आप लोग खुद देख लेना।
फिर क्या है, इक्वेशन ऑफ लेटस रेक्टम। ये लेटस रेक्टम है, जो लेटस रेक्टम है ये किसके पैरेलल है, एक्स एक्सिस के पैरेलल है। तो उसकी इक्वेशन में क्या आएगा, वाई। इस लेटस रेक्टम और एक्स एक्सिस में कितना डिस्टेंस है, ए के बराबर। ऊपर की तरफ है तो पॉजिटिव ही मैंने रखा, इधर ले आओ तो माइनस ए हो जाएगा। तो इक्वेशन ऑफ लेटस रेक्टम होगी y equal to minus A. और आखिरी चीज़ क्या है कि अगर आप इस Parabola को देखो, ये अपवर्ड की तरफ, अप की तरफ ओपन हुआ है। अगर यहाँ पे y की टर्म हो लेकिन साथ नेगेटिव हो, अब Parabola जो है वो डाउनवर्ड हो जाएगा। जैसे आपने यहाँ पे देखा था, अगर x की टर्म है विद नेगेटिव तो लेफ्ट की तरफ ओपन हो रहा है, x की टर्म है विद पॉजिटिव राइट की तरफ ओपन हो रहा है, y की टर्म है विद पॉजिटिव अप की तरफ ओपन हो रहा है, y की टर्म है विद नेगेटिव तो नेगेटिव y axis मतलब डाउनवर्ड की तरफ ओपन हो रहा है। क्योंकि कितनी दफा वो ये पूछ लेते हैं, इक्वेशन आपको देते हैं और बोलते हैं भाई ये Parabola कहाँ ओपन हो रहा है, अपवर्ड, डाउनवर्ड, लेफ्ट, राइट। ये भी सवाल आते हैं आपके पास, तो आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। अब आखिरी दो टेबल रह गए, उसको हम समझ लेते हैं। वो जो टेबल है, आ, देखो जब आपके पास ये जो शुरू के चार केसेस हैं ये अलोंग एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस के केस हैं कि जब Parabola के एक्सिस या तो अलोंग एक्स एक्सिस है मतलब एक्स एक्सिस के ऊपर है, या Parabola के एक्सिस अलोंग वाई एक्सिस मतलब वाई एक्सिस के ऊपर है। ये जो आखिरी के दो केसेस हैं ये पैरेलल के केसेस हैं कि अब एक्सिस जो है वो एक्स एक्सिस के ऊपर नहीं है बल्कि एक्स एक्सिस के पैरेलल है। जैसे ये है भाई एक्स एक्सिस, ये है वाई एक्सिस। अब जो Parabola का एक्सिस है वो पैरेलल टू एक्स एक्सिस है, इस तरह Parabola बन रहा है, ठीक है। तो अब Parabola का एक्सिस ये वाला है और जरा गौर से देखो ये एक्सिस जो है वो किसके पैरेलल है, एक्स एक्सिस के पैरेलल है। तो इस वाले केस में एक्सिस जो है वो क्या है, पैरेलल टू एक्स एक्सिस है। तो आप कोऑर्डिनेट्स कैसे निकालोगे? सबसे पहले देखो जब आपका Parabola यहाँ पे बनता था तो उसका वर्टेक्स ओरिजिन के ऊपर होता था। अब वर्टेक्स जो है वो ओरिजिन के ऊपर नहीं है, तो हम लेट कर लेंगे वर्टेक्स के कोऑर्डिनेट जो है वो एच कॉमा के है, क्योंकि ओरिजिन के ऊपर नहीं है तो किसी और पॉइंट पे होंगे, एच कॉमा के हमने लेट कर लिया। वेयर भाई एक्स वैल्यू क्या है यहाँ पे, एच है, मतलब ये वाला पूरा डिस्टेंस जो है ये एच के बराबर है और ये वाला पूरा डिस्टेंस किसके बराबर है, के के बराबर है, ठीक है। अब बाकी कोऑर्डिनेट्स देखते हैं। सबसे पहले चीज वर्टेक्स तो आपने देख ली है एच कॉमा के के ऊपर है। दूसरी चीज जो लिखी हुई है वो यहाँ पे है फोकस। फोकस कैसे निकालोगे, फोकस यहाँ पे होगा। अगेन वही बात, ये वाला डिस्टेंस जो है इसको आप ए के बराबर लेट करोगे, लेकिन अब ये वाला पॉइंट ओरिजिन नहीं है ना। जब ओरिजिन होता था वर्टेक्स तो हम इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स निकालते थे ओरिजिन के रिस्पेक्ट से, तो वो ए के फासले पे होता था। अब ये वाला वर्टेक्स ओरिजिन पे नहीं है, तो अब फोकस का कोऑर्डिनेट कैसे निकालोगे, फोकस का एक्स कोऑर्डिनेट कैसे आएगा? सिंपल सी बात है भाई, ये पॉइंट वाई एक्सिस से कितना दूर है, ये पॉइंट वाई एक्सिस से इतना दूर है, ये पूरा डिस्टेंस।
ये पॉइंट वाई एक्सिस से इतना दूर है, तो ये डिस्टेंस किसके बराबर होगा, इतना h है इतना a है, तो टोटल डिस्टेंस हो जाएगा h प्लस ए। तो फोकस के x कोऑर्डिनेट क्या आ गया, h प्लस ए। जब देखो Parabola इसको उठा के अगर आप इधर ले आओ, यहाँ पे इस तरह बनता था, तो अब फोकस का ओरिजिन से डिस्टेंस क्या होता था, मतलब वाई एक्सिस से डिस्टेंस क्या होता था, a के बराबर, दैट्स वाई उसका x कोऑर्डिनेट a होता था। लेकिन अब सिचुएशन डिफरेंट होगी, अभी ओरिजिन के ऊपर नहीं है, आपके यहाँ पे है, तो अब आप पूरा डिस्टेंस देखोगे कि इस पॉइंट का x कोऑर्डिनेट क्या होगा कि वाई एक्सिस से ये कितना दूर है। वाई कोऑर्डिनेट कैसे निकालोगे, देखो इस पॉइंट का वर्टेक्स का वाई कोऑर्डिनेट क्या लेट किया हमने, k के बराबर, तो देखो जितनी हाइट पे ये है उतनी हाइट पे ये वाला पॉइंट है, तो अगर इसकी वाई वैल्यू k है तो इसकी वाई वैल्यू भी क्या होगी, k के बराबर होगी। तो फोकस का कोऑर्डिनेट आ गया h plus a comma k। Equation of directrix x equal to h minus a, कैसे डायरेक्ट्रिक्स कैसे बनेगा, ये Parabola है तो डायरेक्ट्रिक्स कहीं पीछे इस तरह बन जाएगा। गौर से समझना इस डायरेक्ट्रिक्स को। ये जो डायरेक्ट्रिक्स है ये किसके पैरेलल है, ये डायरेक्ट्रिक्स पैरेलल है वाई एक्सिस के, तो जो भी लाइन वाई एक्सिस के पैरेलल होती है उसकी इक्वेशन क्या होती है, x। फिर आप क्या लिखते हो, फिर आप लिखते हो कि वो लाइन वाई एक्सिस से कितना दूर है। भाई ये लाइन अगर पैरेलल टू एक्स एक्सिस है, इसकी इक्वेशन में x आएगा, इक्वल टू आप वो डिस्टेंस लिखोगे कि ये लाइन वाई एक्सिस से कितना दूर है, मतलब ये पूरा डिस्टेंस, ठीक है। ये आपको ये मालूम करना है। कैसे मालूम करोगे, सबसे पहले मुझे बताओ कि ये वाला डिस्टेंस क्या होगा, ये वर्टेक्स से लेके इस डायरेक्ट्रिक्स तक का डिस्टेंस क्या होगा, सोचो, ए के बराबर होगा। आपको पता है वर्टेक्स से लेके फोकस तक का डिस्टेंस ए, और अगर ये Parabola है तो वर्टेक्स से लेके डायरेक्ट्रिक्स तक का डिस्टेंस भी क्या होगा, ए के बराबर। पिछले केसेस में हम ये करते हुए आ रहे हैं। तो ये पूरा डिस्टेंस ए, हमें कौन सा डिस्टेंस निकालना है, हमें ये वाला डिस्टेंस निकालना है। तो ये वाला कैसे निकालोगे, देखो टोटल पूरा एच है, मतलब वाई एक्सिस से लेके वर्टेक्स तक पूरा डिस्टेंस क्या था, एच के बराबर था। तो इस पूरे एच में से आप ये ए वाला हिस्सा माइनस कर दो तो ये वाला हिस्सा आ जाएगा। दोबारा बताता हूं, इस पूरे एच में से, मतलब इस वाई एक्सिस से लेके वर्टेक्स तक का डिस्टेंस एच था ना, इस पूरे एच में से आप ये ए वाला हिस्सा माइनस कर दो तो पीछे क्या बचेगा, ये। तो ये पूरा डिस्टेंस क्या आ गया, h minus a. That's why इसकी इक्वेशन में मैंने क्या लिखा हुआ है, h माइनस ए। इसको दोबारा गौर से देखना, वीडियो को दोबारा देखना, अगर समझ ना आए, टेबल को समझ लो, रट्टे मारोगे तो भूल जाओगे। अभी जब इक्वेशन सॉल्व करेंगे तब आपको आइडिया होगा, अगर रट्टे मारोगे भूल जाओगे, इतनी कंफ्यूजन है इसके अंदर। तो एक एक चीज़ मैं डिटेल में समझा रहा हूँ, वीडियो को आप बार बार देखना, आपको क्लियर हो जाएगा, क्योंकि मैं बार बार अगर समझाऊंगा तो फिर तो वीडियो चली जाएगी दो घंटे पे।
लेटस रेक्टम, इसेंट्रिसिटी सेम है। अगर आप एक्सिस देखो इसका किसके पैरेलल है, एक्स एक्सिस के, तो पैरेलल टू एक्स एक्सिस। फिर है इक्वेशन ऑफ एक्सिस, एक्सिस कहाँ पे, ये पूरा एक्सिस है, इसकी आपने इक्वेशन बनानी है। इसकी इक्वेशन कैसे बताओगे भाई, ये लाइन जो है ये किसके पैरेलल है, एक्स एक्सिस के, तो जो भी लाइन एक्स एक्सिस के पैरेलल होती है उसकी इक्वेशन क्या होती है, वाई। इक्वल के बाद आप क्या लिखते हो कि लाइन एक्स एक्सिस से कितना ऊपर है, तो एक्स एक्सिस और इस लाइन तक का पूरा डिस्टेंस क्या है, के के बराबर। शुरू में हमने लेट कर लिया था कि लाइन और एक्स एक्सिस के दरमियान ये पूरा डिस्टेंस किसके बराबर था, के के बराबर, मतलब ये वाला पूरा डिस्टेंस ये पूरा के के बराबर था। तो ये आ जाएगा y equal to k, k को उधर ले आओ तो y minus k equal to zero. अच्छा, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है end point of latus rectum, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, गौर से देखना। लेटस रेक्टम इस तरह बनेगा, एंड पॉइंट एक ये है, एक एंड पॉइंट ये है। गौर से समझना क्या सीन है इसके अंदर। इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे वाई एक्सिस है, ये लाइन वाई एक्सिस की है, तो दो चीजें आपने देखनी है, एक तो लेटस रेक्टम और एक वाई एक्सिस। तो एंड पॉइंट कैसे निकालोगे, ये जो पॉइंट है इसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे। सबसे पहले इस पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट क्या होगा, मतलब ये पॉइंट वाई एक्सिस से कितना दूर है, ये वाला पूरा डिस्टेंस, ये वाला पूरा डिस्टेंस किसके बराबर होगा। देखो इतना डिस्टेंस जो है वर्टेक्स से लेके वाई एक्सिस तक का डिस्टेंस शुरू में हमने एच के बराबर लेट किया था, ये पूरा एच है, ये पूरा ए है, तो उसका मतलब ये डिस्टेंस हो जाएगा एच प्लस ए। वैसे भी देखो इस फोकस का एक्स कोऑर्डिनेट क्या था, एच प्लस ए, तो फोकस के ऊपर ये पॉइंट है ना, तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट भी क्या हो जाएगा, एच प्लस ए हो जाएगा। अब है वाई कोऑर्डिनेट, इस वाले पॉइंट का वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा, इतना डिस्टेंस क्या है, ये पूरा डिस्टेंस के के बराबर है, यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस के के बराबर है, और यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस क्या होता है, मैंने लास्ट केसेस में बताया था, ये पूरा डिस्टेंस जो है ये टू ए के बराबर होता है, ये पूरा डिस्टेंस टू ए होता है, ये वाला पूरा डिस्टेंस टू होता है, टू ए होता है, और सम इसका फोर ए के बराबर होता है। तो ये वाला पूरा डिस्टेंस टू ए के बराबर है और यहां से लेके बिल्कुल एक्स एक्सिस तक का डिस्टेंस के के बराबर है। तो टोटल डिस्टेंस क्या होगा, के प्लस टू ए, ये हो जाएगा के प्लस टू ए, यहां पे आ गया ये, ठीक है। इस वाले पॉइंट में y value है के प्लस टू ए, और अगर आप इस पॉइंट का निकालो, देखो इस पॉइंट की x value तो सेम ही रहेगी, सेम डिस्टेंस पे y axis के, x value change हो जाएगी। देखो x सॉरी y value इसकी क्या है, इस पॉइंट की y value ये है पूरी, आपको ये वाला पूरा डिस्टेंस निकालना है। ये वाला पूरा डिस्टेंस किसके बराबर होगा, देखो टोटल ये पूरा है k के बराबर, ये पूरा है k के बराबर, इस पूरे k में से आप ये टू ए माइनस कर दो, इतना हिस्सा टू ए के बराबर है। इस पूरे k में से, मतलब ये पूरा k है, इस पूरे k में से आप ये जो टू ए वाला हिस्सा है इसको माइनस कर दो, तो टू ए वाला हिस्सा जो था इसको मैंने माइनस कर दिया। तो जब k में से आप टू ए माइनस कर दोगे तो पीछे ये वाला डिस्टेंस आ जाएगा जो मुझे चाहिए था। इस पॉइंट की हाइट क्या थी, इस पॉइंट की हाइट ये थी ना, तो ये कैसे आएगी, इस पूरे k में से आप ये टू ए वाला हिस्सा माइनस कर दो तो आपके पास इस पॉइंट की हाइट आ जाएगी। ठीक है, तो ये हो जाएगा k माइनस टू ए। वैसे भी अगर एक कोऑर्डिनेट है k प्लस टू है तो दूसरा क्या हो जाएगा k माइनस टू है। और अगर आपने समझना है तो मैंने डिटेल से बता दिया, अगर ना समझ आए तो आप अपने पास डायग्राम बना लेना, देख लेना, आपको अच्छे समझ आ जाएगी, क्योंकि इतना मुश्किल कॉन्सेप्ट नहीं है। तो ये मैंने आपको इसका समझा दिया। फिर आखिरी चीज़ है equation of latus rectum. Latus rectum की इक्वेशन क्या है, ये लेटस रेक्टम है ना, तो अगर आप देखो ये लेटस रेक्टम किसके पैरेलल है, वाई एक्सिस के। जो भी लाइन वाई एक्सिस के पैरेलल होती है उसकी इक्वेशन में क्या आता है, एक्स आता है। फिर आप देखते हो कि वो लाइन वाई एक्सिस से कितना दूर है। ये लेटस रेक्टम वाई एक्सिस से कितने फासले पे है, ये वाई एक्सिस है, ये लेटस रेक्टम है, कितने फासले पे है भाई, एच प्लस ए फासले पे है। ये पूरा डिस्टेंस एच है, ये पूरा डिस्टेंस ए है, तो ये वाई एक्सिस से एच प्लस ए के फासले पे है। तो इसकी इक्वेशन आ गई x equal to h plus a. और ये खुला हुआ किस तरफ है, राइट की तरफ खुला हुआ है। देखने में आप इक्वेशन को देख लो ना, इक्वेशन में x जो है वो लीनियर है, मतलब x की पावर वन है, तो इसका मतलब है किसकी तरफ खुला होगा, x की तरफ खुला होगा, मतलब राइट की तरफ खुला हुआ है। और ये देख लेना, इक्वेशन याद करने का तरीका ये है कि जब वो x axis की तरफ खुला हुआ है तो x की टर्म लीनियर होगी और y की टर्म क्वाड्रेटिक होगी, मतलब जब आप फॉर्मूला ओपन करोगे तो y स्क्वायर होगा। और अगर दूसरा वाला केस आपने खुद समझना है, मैं वो नहीं समझा रहा क्योंकि यार बहुत टाइम लग जाएगा, कोई मुश्किल केस नहीं है, इजी केस है। जिस तरह मैंने एक एक चीज़ आप लोगों को समझाई है, आखिरी वाला कॉलम आप इस तरह समझ सकते हो। मैं डायग्राम ज़रा बना देता हूँ। ये एक्स एक्सिस, ये y axis, again x axis का जो Parabola का axis parallel to y axis होगा, मतलब इस तरह Parabola बनेगा। तो अब जो Parabola का ये पूरा एक्सिस है ना, ये देखो वाई एक्सिस के पैरेलल होगा। इसमें डायरेक्ट्रिक्स यहाँ पे बनेगा, लेटस रेक्टम जो है वो यहाँ पे बनेगा। बाकी आप लोग इसके कोऑर्डिनेट खुद लेट करके देख लेना। तो मैं ये बता रहा हूँ कि जब आ, इसका मुंह जो वाई एक्सिस की तरफ खुला हुआ है और पैरेलल वाला केस हो तो उसमें देखो वाई जो है वो लीनियर है, एक्स की स्क्वायर की टर्म होगी। और जब इसका मुंह एक्स एक्सिस की तरफ खुला होगा तो एक्स लीनियर होगा और वाई की क्या स्क्वायर टर्म होगी। इस तरीके से आप याद कर सकते हो। दूसरी चीज, y के साथ हमेशा k आएगा, x के साथ हमेशा h आएगा। जैसे आप ये पहचान लोगे ना कि Parabola का मुंह जो है, जैसे ये इक्वेशन गिवन है, अब इस इक्वेशन में देखो y की पावर क्या है, स्क्वायर है, तो अगर y स्क्वायर है, x क्या है यहाँ पे लीनियर। अगर x लीनियर है इसका मतलब इसका मुंह जो है ये x की तरफ खुला हुआ होगा।
सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। और अगर यहाँ पे एक्स स्क्वायर होता तो वाई लीनियर होता, जब वाई लीनियर है इसका मुंह किसकी तरफ होता, वाई की तरफ होता। और पैरेलल वाले और अलोंग वाले केस आप पहचान लोगे। जैसे इसको देखो, छोटी सी इक्वेशन है, एक स्क्वायर वाली टर्म है, एक एक्स वाली टर्म है। इसी तरह ये भी छोटी सी है, ये भी छोटी सी है। तो ये शुरू के चार केसेस में से कोई ना कोई केस होगा। और ये वाली इक्वेशन देखने में आपको बड़ी लग रही है, ये वाली इक्वेशन देख लो या ये वाली इक्वेशन देख लो, तो ये आपको इन इक्वेशन में अगर आप देखो तो एक स्क्वायर वाली टर्म है और साथ दो दो लीनियर वाली टर्म है, मतलब ये भी लीनियर टर्म है, ये भी लीनियर टर्म है। इसी तरह इसमें देखो एक स्क्वायर वाली और बाकी दो जो है वो लीनियर वाली है। तो यहाँ से आप पहचान लोगे कि ये पैरेलल का केस है, पैरेलल में ये सब चीज़ें हो रही होती हैं। और अलोंग के केस में सिंपल एक स्क्वायर वाली होती है और एक ही लीनियर वाली होती है, ना कोई और कांस्टेंट होता है ना कुछ और आप देखोगे यहाँ पे, ठीक है। अच्छा जी, अब क्या करना है, हाँ ये चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी हैं, इसके आप लोग खुद लेट कर लेना। बाकी अब जो एग्जाम्पल्स हैं मैं वो आप लोगों को सॉल्व करवा देता हूँ किस तरीके से आपने एग्जाम्पल्स को सॉल्व करना है।